नमस्कार, जैश्री कृष्णा, मैं राकेश श्रेवानियस्टो चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ और आज आपको एक अलग टाइब का टॉपिक बता रहा हूँ कि ये पर्शन बहुत आता है, मैं भी जब पत्रिकाएं देखता हूँ या नॉर्मली बाकी जूतिश भी जब पत्रिकाएं देखते होंगे तो उनके मन में तो होता ही है, लेकिन जो पूछने वाली लोग होते है उनके मन में भी एक प्रशन बहुत आता है, कि जो संतान है हमारे घर में तो संतान होंगी, वो लड़का होगी या लड़की होगी, यह बहुत पूछने में आता है तो संतान पुत्र हो या पुत्री हो, वो कैसे मानता है? आज के जमाने में दोनों बिल्कुल बराबर हैं, पुत्रिया पुत्री, जो हो जाये, वो समझिये कि भववान का आशीर, तो पुत्र और पुत्री का योग क्या होता है पुंडली में, वो सिर्फ बताया गया है, प्राचीन जमाने में, शास्त्रों में भी ब्रहत जादक के अंदर बताया गया है वो योग मैं आपको बताता हूं कि ग्रहों की पोजिशन अगर इस तरीके से बनी होगी तो आप कह सकते हैं कि आपके पुत्र होने की संभावना है या दूसरे तरीके से बनी होगी तो आप कह सकते हैं कि आपके पुत्री होने की संभावना मैं आपको व और लिखा हुआ है, ये श्लोक में इसने लिख रहा हूँ, ये कोई चीज बनाई भी नहीं है, या ना ही कोई प्रेटेस वाली चीज है, ये चीज शास्त्रों में दी गई हूई, और अथंटिकेटिट है, जो भी शास्त्रों में मारे दी आगें, इसमें कहते हैं कि यदि लगन, कुंडली में लगन हम जानते हैं, पहला भाव होता है, लगन सूर्य वे चंद्रमा, लगन सूर्य चंद्रमा वे ब्रस्पती, ये चार चीज, ये ध्यान लखनी है, नमबर वन लगन, सूर्य चंद्रमा और ब्रस्पती, अगर ये चारो बलवा हैं और विषम राशी और विषम नवांश में यानि डीवन चार्ट चार्ट के अंदर विषम-राशी में कोन सी होती है एक तीन-पाथ साथ-다ट नो-ग्यारा और सम्राशी कोन सी होती हैँ दो-चार छे-अash technician order और एफन हम जानते ही हैं यह प्रकार अगर ये चारोग रहे लगन सूर्य चंद्रमा वे ब्रस्पती बल्वान होकर समराशी में और समनवांच में बैठे हों तो इस्तिरी का जन्म होता है ये ब्रहे जातक के अंदर बता है दूसरा सिध्धान्त ये भी बताया गया है कि केवल गुरु वे सूर्य कहीं भी विशम राशी तथा विशम भाव में यानि लगन से तीसरे पांचवे साथवे नवे और ग्यारवे विशम भाव बोलेंगे उनको जो और भाव होते हैं हमारे तो केवल गुरुवे सूर्य भी कहीं भी विशम राशी में बैटे हों डीवन चार्ट में और लगन से तीसरे पा गया है इसका मतलब ये शास्त्रों में है तो इंदर प्रमानिक्ता तो ही है इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है लेकिन अब आप ये कहेंगे कि साथ हमने इतने कंबिनेशन बता दिये कि लगन सूर्य चंद्रवा ब्रस्पती चारों बल्वान होकर विशम राशी में हों विशम नमाश में हों तो पुत्र होगा तो क्या ये चारों चीजें सब मिल रहती है कि विशम राशी में भी हों और विशम नमाश में भी हों तो जाहिर है कि इतना म लगन सूर्य चंद्रमा बरस्पती इसमें से दो विशम राशी में बैठे हैं और दो ही विशम नमानशे में बैठे हैं इनमें से दो सम राशी में बैठे हैं दो सम नमानशे में बैठे हैं यहां पे तो यह है कि बरावर बरावर हैं दोनों पुत्र भी हो सकता है पुत्री भ कहीं भी विशमडाशी के अंदर बैटे हों और विशम भाव में हों तीन livesत्व में हों जनम निश्यत्र हो यह हमारा सिध्धान ते कि कुत्र होगा या पुत्री हो इसमें एक सिध्धाल तोर भी कहा गया है कि सूर्य वे गुरू दोनों ही पूरुश्ड रहे हैं तो राशी नवांच या भाव में विशम गत्थ होगे अगर ये सूर्य गुरू विशम राशी में हैं विशम नवांच में हैं और विशम भाव में तो पक्का हो सकता है एक जगे सम में हो एक दो जगे विशम में हो तो किस में जादा है अगर विशम में जादा है तो पुत्री की पुराप्ती सम में जादा है तो पुत्री निश्यत रूप से हो ये आपको ये वह जातक का दिया हुआ सिध्धान मंगल क्या होता है मंगल के बारे में शुक्र और चंद्रमा, इस तरी ग्रहें ने, ये हम लोग जाना, तो मंगल एक ऐसा ग्रहे होता है, जो किसी भी ग्रहे के साथ मिलता है, चुकि मंगल का कारक होता है, फोर्स, बल, ये हम लोग जानते हैं, कि मंगल का कारक बल होता है, या मंगल बल का कारक, ऐसे कहें जादा कर सकता है बहुत तहीं से कर सकता है तो मंगल का बहुत उपयोग है कि चन्बाव में है है है। और गुरु वे सूरिय अगर संभाव में, और अगर ये इस्तिरीक रहे के साथ, कौन कौन से इस्तिरीक रहे हैं, चंद्रमा और शुक, उनके साथ ये संभाव में हो, तो कन्या पैदा हो, ये आपको देखे, गुरु वे सूरिय जो दोनों कुरुष रहे हैं, अगर कुरुष रहे के साथ मंगल बैठा है विशम भाव में तो मिश्चित रुप से संदान पुत्र पैदा होगी अगर इस तरीक रहे के साथ बैठा है चंद्र मंगल संदान कन्या पैदा है और फिर ये बार-बार कहा जा रहा है कि सदैव निर्णे करते समय बहुत्रा को देखना जरूरी ह कितने विशम है कितने सम है उनमें से अधिकास रहे जिस इस्तिती में हो अगर विशम में हो तो पुत्र और सम में हो तो पुत्री का जिने करना है ये एक कुड़ी है आप देख सकते है इसमें गुरु बैठा हुआ है विशम राशी में सूरिय बैठा हुआ है तीन नंबर को अगर आप चेक करें तो मंगल भी आपका पांच नंबर राशी बैठा है दसवे भाव में वो भी विशम राशी लेकिन भाव सम है आप तीन राशी तो विशम है लेकिन भाव जिन भाव में ये बैठा है वो भाव क्या है छटा है आठवा है तसवा है ये सम भाव है ये द और राशी भी चेक करते हैं तो सम्म जाधा आता है जिसकी वहाव भी सम्म है राशी नाुट़ियां पराफ्त होुए की प्रहते हैं हाला कि ये तो डिपेंड बताता है ग्रहे तो पर उसके बावजूद भी फुत्र होगा या पुत्री होगी वो तो सब कुछ निड़ने पायलोजिकल होता है लेकिन उसके बावजूद भी यहीं भी डिसाइड करती है कि दशा उस समय कौन सी चल रही है जिस समय कंसीर किया उस कौन सी चल रही है अगर पुरुष करक ग्रहों की चल रही है और इस तरह की स्थिती है तो पुरुष संतान ठुस्यत रुप जाए और इस्ती आशा करता हूं वो जल्दी से जल्द अपना दियेगे नमरों संपर करके रइस्टर करते। धान्यवाद, जैशी.